हेलो दोस्तों, Aman Computer 2.o में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि ms Word में Certificate design कैसे किया जाता है। तो जैसा कि आप लोग भी देख सकते हैं कि मैंने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कुछ इस प्रकार से एक स्कूल का या फिर कंपनी के लिए या फिर आप किसी इंस्टीट्यूट के लिए Certificate design करना चाहते हैं तो आप इस प्रकार से कर सकते हैं, जो कि आप देख रहे हैं। तो अगर जो आप भी चाहते हैं कि हम भी अपने स्कूल के लिए, कंपनी के लिए या फिर किसी इंस्टीट्यूट के लिए इस प्रकार का Certificate आप इनवाइट करना चाहते हैं, यानी कि स्टूडेंट को देना चाहते हैं, तो आप किस तरीक़ा से इस प्रकार से Certificate design कर सकेंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में आपको सारा स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसेस में समझाऊंगा कि आप इस प्रकार से ms Word में Certificate design कैसे करेंगे। तो वीडियो पर बने रहिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी Subscribe जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि हम कंप्यूटर से रिलेटेड इसी प्रकार से वीडियो बनाते रहते हैं। अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि आप इस तरीक़ा से Certificate design कैसे कर पाएंगे। तो उसके लिए तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको अपने लैपटॉप में या फिर कंप्यूटर है तो कंप्यूटर में आप ms Word ओपन कीजिएगा। तो चलिए मैं ms Word का न्यू पेज ही ओपन कर लेता हूँ। जैसा कि आप लोग भी देख रहे हैं कि हमारा ms Word का न्यू पेज ओपन यहाँ पर हो गया है। जब भी आप ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपको अपने पेज को सेटअप करना होता है। तो पेज को सेटअप करने के लिए देखिए आपको टैब बार में एक ऑप्शन आपको मिलता है लेआउट, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। ये, ये लेआउट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको हॉरिजॉन्टल पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको इसमें लैंडस्केप को सिलेक्ट कर लेना है और साइज में हम क्या करेंगे, साइज ए फोर को सिलेक्ट कर, कर लेंगे। तो ये क्या हुआ कि आपका पेज इस तरीके से सेटअप हो जाएगा, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। यह जो पेपर है साइज ए फोर में है, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। तो अभी हम इसी पर Certificate design करेंगे। तो चलिए आपको सबसे पहले स्टेप यही कर लेना है, अपने पेज को सेटअप कर लेना है। अब चलिए मैं आगे का प्रोसेस आपको बताता हूँ। तो उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको इंसर्ट टैब पर क्लिक करना है, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। इंसर्ट टैब पर मैं क्लिक करता हूँ। इंसर्ट टैब पर क्लिक करने के बाद आपको शेप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। शेप्स का ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको देखिए इसमें एक शेप्स मिलेगा। जैसे ये सभी एम एस ऑफिस का जो वर्जन होता है वर्ड का, उसमें सभी में शेप्स ऑप्शन रहता है। उसमें आप देख सकते हैं कि एक, एक शेप्स आपको मिलेगा, इस तरीका का रहेगा वो शेप, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। तो ये वाला शेप्स को आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आप क्या कीजिएगा, अपने पेज पर कुछ इस प्रकार से उसको ड्रैग कर लीजिएगा। अलग से ही कर सकते हैं, इसमें कोई कंडीशन नहीं होता है। अलग से करने के बाद इसको थोड़ा सा इस तरीक़ा से मूव कर दीजिएगा। मूव करने के बाद येलो वाला पॉइंट को थोड़ा सा इससे मैं इस तरीक़ा से एडजस्टमेंट कर लेता हूँ और कुछ इस प्रकार से यहाँ पर मैं सेटअप कर देता हूँ। थोड़ा सा और इसे बेहतर बनाने के लिए आप इसे एडजस्टमेंट अच्छे प्रकार से कीजिएगा तो ज़्यादा बेहतर लगेगा देखने में। कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पर कर लेना है, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। इतना करने के बाद देखिए इसमें भी एक ऑप्शन आपको मिलता है, सारा ऑप्शन मिलेगा शेप्स को में कलर फिल करने का। तो आप यहाँ से क्या कीजिएगा, अपने शेप्स में अपने हिसाब से कलर को फिल कर लीजिएगा, जो भी आपको पसंद आता है उसका यूज आप कर लीजिएगा। चलिए मैं ब्लू कलर को सिलेक्ट कर लेता हूँ, डार्क ब्लू को, और इसका आउटलाइन को मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। उसके बाद मैं क्या करूँगा, इसी को डुप्लीकेट कर लेता हूँ। जो शेप्स मैंने लिया उसी को डुप्लीकेट कर लेता हूँ। डुप्लीकेट करने के लिए मैं कीबोर्ड से कंट्रोल डी प्रेस करता हूँ। तो क्या हुआ कि आपका शेप्स ये डुप्लीकेट हो गया है। और इसमें मैं क्या करता हूँ, अलग कलर फिल कर देता हूँ, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। तो चलिए इसमें भी कुछ और कलर, जैसे कि ये वाला मैं वाइट कलर को मैं फिल कर देता हूँ। ऐसे आप, आप सेंड टू बैकवर्ड यहाँ से कर दीजिएगा। इस पर क्लिक कर कर आप सेंड टू बैक कर देंगे तो ये क्या हुआ, पीछे चल जाएगा और ये आपको काफ़ी बेहतरीन देखने में भी लगेगा। इस तरीक़ा से आपको कर लेना है। और उसके बाद मैं फिर से क्या कर रहा हूँ, डुप्लीकेट ही कर रहा हूँ। डुप्लीकेट करने के लिए मैंने आपको बताया था कि कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस डी प्रेस कीजिएगा तो आपका शेप्स डुप्लीकेट हो जाएगा। और इसमें भी आप अपने हिसाब से कोई और कलर फिल कर लीजिएगा और इसे भी आप सेंड टू बैक कर दीजिएगा। तो देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार से आपका डिज़ाइन यहाँ पर बनकर आ गया है, कुछ इस तरीक़ा से, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं कि आपका डिज़ाइन भी इस तरीक़ा से बनकर तैयार हो जाएगा। और इसे आप अच्छी प्रकार से एडजस्ट कर लीजिएगा, अच्छी तरीक़ा से कीजिएगा ताकि बेहतर आपको देखने में भी लगे। इस तरीक़ा से देख सकते हैं कि आपका डिज़ाइन यहाँ पर सेटअप तो मेरा हो गया है, कुछ इस प्रकार से, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। अब देखिए यहाँ से क्या करना है, यहाँ से क्या करना है तो उसके बाद मैं क्या करता हूँ, फिर से मैं इंसर्ट टैब पर क्लिक करता हूँ और शेप्स पर क्लिक करता हूँ और जो शेप्स मैंने लिया था उसी शेप्स में फिर से सिलेक्ट कर, कर, कर रहा हूँ और इसे कुछ इस प्रकार से यहाँ पर मैं ड्रैग कर लेता हूँ। इस इतना करने के बाद इसे थोड़ा सा इस, इस प्रकार से मूव कर लेता हूँ। मूव करने के बाद मैं यहाँ पर इसे जा कर के सेटअप करता हूँ। ध्यान से देखिए किस तरीक़ा से मैं कर रहा हूँ। और उसके बाद मैं इसका आउटलाइन को यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। रिमूव करने के बाद इसमें कलर भी फिल में अलग कर देता हूँ। इसमें थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आप अच्छी तरीक़ा से समझ सकें, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। इस तरीक़ा से देखिए यहाँ पर मैंने इस तरीक़ा से किया और इसे मैंने क्या करता हूँ, यहाँ से सेंड टू बैक कर देता हूँ, इस तरीक़ा से सेंड टू बैक। तो ये क्या हुआ कि पीछे चल गया और कुछ इस तरीक़ा से आपको अपने अच्छे प्रकार से इसे भी सेटअप कर लीजिएगा। अब देखिए आपको क्या करना है, अब आपको दोबारा से इसी शेप्स को डुप्लीकेट कर लेना है। डुप्लीकेट करने के लिए मैंने आपको बताया, बताया था कि कंट्रोल प्लस डी प्रेस कर कर आप किसी शेप्स को या फिर टेक्स्ट को भी डुप्लीकेट कर सकते हैं। तो इतना काम करने के बाद इसे आप इस तरीक़ा से रोटेट कर दीजिएगा, मूव कर दीजिएगा और कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पर सेटअप करना है, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं, कुछ इस तरीक़ा से करना है।
अच्छी तरीक़ा से कीजिएगा ताकि ज़्यादा बेहतर आपको देखने में भी लगे। इस तरीक़ा से कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार से मैं कर रहा हूँ। इसका साइज़ को थोड़ा सा मैं इंक्रीज बढ़ा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा साइज़ जो है छोटा पड़ रहा है, तो इस तरीक़ा से मैं यहाँ पर सेटअप किया हूँ। और मैं क्या करता हूँ, इसमें शेप्स फॉर्मेट पर जाकर मैं यहाँ से इसमें कलर अलग फिल कर देता हूँ। फिल करने के बाद इसे मैं क्या करता हूँ, सेंड टू बैक कर देता हूँ, जैसा कि आप लोग भी देख रहे हैं। और इसे मैं क्या करता हूँ, अच्छी प्रकार से यहाँ पर मैं एडजस्टमेंट में कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि यह जो डिज़ाइन आप देख सकते हैं कि इस तरीक़ा से आप क्रिएट कर सकते हैं ms Word में, जैसा कि आप आप लोग देख रहे हैं। यह जो डिज़ाइन एक थ्री डी थ्री डी की तरह दिख रहा है और काफ़ी बेहतरीन भी लग रहा है। तो आपको सबसे पहले इस तरीक़ा से इस स्टेप को फॉलो कर कर इस तरीक़ा से डिज़ाइन को बना लेना है। इतना काम तो आपने समझ लिया। अब चलिए मैं आगे का प्रोसेस आपको समझाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, आपको इस पर क्लिक करना है, जो आप शेप्स लिए थे उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको शेप्स फॉर्मेट पर जाना है। तो इसी में एक ऑप्शन आपको मिलेगा, जैसा कि देख रहे हैं कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक यहाँ यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीक़ा से रहेगा सिलेक्शन पैनल, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो जो आपने काम किया है ms Word में शेप्स लेकर वो सारा यहाँ पर आपको दिखेगा, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। सभी को आपको क्या करना है, कंट्रोल बटन को प्रेस रखना है और सभी पर बारी बारी से क्लिक करना है। चलिए मैं कंट्रोल बटन को प्रेस रखता हूँ और सभी पर बारी बारी से क्लिक करता हूँ, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। इस तरीके से देख सकते हैं कि मैं सभी पर क्लिक कर रहा हूँ, सभी पर आपको इस प्रकार से कर लेना है। करने के बाद आपको शेप्स पर जाना है, उस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद इसमें एक ऑप्शन आपको मिलेगा ग्रुप करने का। जब आप राइट क्लिक कीजिएगा देख सकते हैं कि यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा ग्रुप, इस पर आपको क्लिक कर कर इसे ग्रुप कर लीजिएगा। तो यह क्या हुआ कि यह ग्रुप बन चुका है, आप इसे किधर भी कहीं पर भी मूव कर सकते हैं। तो इस तरीक़ा से क्या हुआ कि एक ग्रुप बन गया है। और इसी को आपको क्या करना है, कंट्रोल प्लस डी प्रेस कर कर डुप्लीकेट कर लेना है इस तरीक़ा से। तो यह क्या हुआ कि एक बार मैंने सेटअप किया और इसी को डुप्लीकेट इधर मैं कर, कर लिया हूँ और उसी को मैं यहाँ पर भी एडजस्टमेंट में कर दूंगा इधर भी, ताकि यह काफ़ी बेहतरीन देखने में लगे इस तरीक़ा से। चलिए मैं इसे भी यहाँ पर अच्छी प्रकार से एडजस्टमेंट में कर देता हूँ। करने के लिए आपको मैंने बताया था कि इस तरीके से आपको मूव कर लेना है, कुछ इस प्रकार से। मूव करने के दौरान इस तरीक़ा से आप कीजिएगा, थोड़ा सा आपको परेशानी तो होगा लेकिन अच्छे तरीक़ा से कीजिएगा तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। कुछ इस प्रकार से आपको सेटअप कर लेना है, जैसा कि आप लोग भी देख रहे हैं इस तरीक़ा से। थोड़ा सा आपको दिक्कत होगा लेकिन आप अच्छे प्रकार से कीजिएगा तो यह हो जाएगा। इस तरीके से आपको करना है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कुछ इस प्रकार से मैं यहाँ पर अच्छे प्रकार से एडजस्टमेंट मैं कर देता हूँ।
कुछ इस प्रकार जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों ये दोनों डिज़ाइन मेरा सेम दिख रहा है यार, काफ़ी बेहतरीन भी आपको लग रहा होगा जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। यह जो डिज़ाइन आप थ्री डी की तरह बनाकर आप काफ़ी बेहतरीन Certificate डिज़ाइन कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको तो दोनों सबसे पहले काम कर लेना है। अब चलिए मैं आगे का प्रोसेस आपको समझाता हूँ। तो देखिए आगे का प्रोसेस समझने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको दोबारा से इंसर्ट पर क्लिक करना है और दोबारा से आपको शेप्स पर क्लिक करना है और इसमें आपको लाइनिंग वाला जो शेप्स रहता है उसके उसे आप सिलेक्ट कर लीजिएगा और शिफ्ट को प्रेस करते हुए इस तरीके से आपको एक लाइनिंग प्रेस करते हुए इस तरीके से खींचना है, इस इतना आपको रखना है और इसमें आप अपने हिसाब से कलर फिल कर लीजिएगा। चलिए मैं इसमें ब्लू कलर का ही फिल कर लेता हूँ और इसका जो विड्थ रहेगा उससे आप थोड़ा सा बढ़ा दीजिएगा कुछ इस प्रकार से। और मैं क्या करता हूँ, इसी को डुप्लीकेट करने के लिए मैंने आपको बताया था कि कंट्रोल प्लस डी प्रेस कर कर आप डुप्लीकेट कर लीजिएगा। डुप्लीकेट करने के बाद मैं इसी को यहाँ से रोटेट कर लेता हूँ। रोटेट करने के बाद मैं इसे यहाँ पर अच्छी प्रकार से सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर भी इसे मैं यहाँ पर एडजस्टमेंट कुछ इस प्रकार से कर देता हूँ जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं, कुछ इस टाइप से। इतना करने के बाद मैं क्या करता हूँ, इसे सेंड टू बैक वाइड कर देता हूँ। मैंने आपको बताया था कि आपको सेंड टू बैक कर दीजिएगा तो ये पीछे चल जाएगा। तो यहाँ से मैं सेंड टू बैक कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं कि आप पीछे चला गया और ये काफ़ी बेहतरीन आपको भी देखने में लगेगा। तो इस तरीक़े से आप कर लीजिएगा। इतना काम करने के बाद आपको क्या करना होगा, इससे आप डुप्लीकेट कर लीजिएगा ग्रुप कर कर। तो ग्रुप करने के लिए हमने बताया था कि आपको सिलेक्शन पैनल पर क्लिक करना है और इसमें आपको डुप्लीकेट कर लेना है। अगर जो आप चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, नहीं तो आप आप सिंगल सिंगल भी कर सकते हैं। जैसे कि आपको एक पर तो मेरा क्लिक है और दोबारा से मैं कंट्रोल को प्रेस रखा हूँ, ये वाला लाइन पर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो ये भी यहाँ पर सिलेक्ट हो गया। राइट क्लिक कर रहा हूँ, राइट क्लिक करने के बाद उसमें मैं यहाँ पर ग्रुप कर लेता हूँ तो ये ग्रुप हो गया। उसके बाद कंट्रोल प्लस डी प्रेस कर इसे मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर डुप्लीकेट भी यहाँ पर हो गया है। डुप्लीकेट होने के बाद मैं क्या करता हूँ, इसे मैं रोटेट कर देता हूँ। रोटेट करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पर रोटेट कर दे कर लेना है कुछ इस तरीक़ा से, जैसा कि देख रहे हैं। अगर जो आपको आपसे नहीं हो रहा है रोटेट उस प्रकार से तो आप यहाँ से मूव भी कर सकते हैं इस तरीक़ा से, कुछ इस प्रकार से मूव कर लीजिएगा। थोड़ा सा इसमें मैं पेज को छोटा कर देता हूँ ताकि अच्छे प्रकार से हो जाए। इस तरीक़ा से आपको मूव कर लेना है कुछ इस प्रकार से। और मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर भी इस प्रकार से इसे एडजस्टमेंट में कर देता हूँ, जो कि आप देख रहे हैं अभी। कुछ इस प्रकार से आपको जो कीबोर्ड का राइट लेफ्ट का बटन होता है उसका सहारा लेकर आप ऊपर नीचे कर कर अच्छे प्रकार से एडजस्टमेंट कर लीजिएगा। और इसे मैं सेंड टू बैक बैड यहाँ से मैं कर देता हूँ कुछ इस प्रकार से, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं। तो ये क्या हुआ कि आप इस तरीके से डिज़ाइन तो बना लिए, फ्रेम का डिज़ाइन देख सकते हैं कि मेरा तैयार हो चुका है।
अब आपके, आप जो जो टेक्स्ट लिखना चाहते हैं अपने Certificate पर वो सारा आप यहाँ से फिल कर सकते हैं। यहाँ से इसके भी मैं बैक कर देता हूँ। ये तो ये काफ़ी बेहतरीन आपको लग रहा है देखने में। आप अपने हिसाब से कलर को फिल कर सकते हैं, इसमें कोई कंडीशन नहीं होता है। आप अपने हिसाब से, अपने हिसाब से कलर को सिलेक्ट कर लीजिएगा, आपको जो भी पसंद आता है उसका यूज आप कर कर इस प्रकार से डिज़ाइन बना सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इतना तो आपने काम समझ लिया। इतना काम करने के बाद अब चलिए मैं अपना टेक्स्ट लिखता हूँ। तो टेक्स्ट लिखने के लिए आप जिसके के जिस जिस जिसके संबंधित आप Certificate बना रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए आप स्कूल में देना चाहते हैं या फिर कंपनी है तो आपको कंपनी के लिए दे रहे हैं, या फिर आप इंस्टीट्यूट कोचिंग संस्था चला रहे हैं तो उसमें भी आप दे सकते हैं। तो उस हिसाब से इसमें आपको टेक्स्ट लिखना है, उस हिसाब से आपको इसमें आप अपना टेक्स्ट को मेंटेन करना है। जो जो आप लिखना चाहते हो अपने अनुसार लिख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको logo लगाकर दिखा देता हूँ। logo लगाने के लिए आपको इंसर्ट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको पिक्चर पर क्लिक करना है और अपने ड्राइव से एक logo को इंसर्ट कर लीजिएगा। मैं बताना चाहता हूँ कि दोस्तों कि अगर जो आप माइक्रोसॉफ्ट Word में logo design करना चाहते हैं, चलिए मैं अपना logo के यहाँ से मैं इंसर्ट कर लेता हूँ। इस तरीके से देख सकते हैं कि मेरा logo यहाँ पर आ चुका है। अगर जो आप इस प्रकार का logo design करना चाहते हैं माइक्रोसॉफ्ट Word में, तो मैं उस पर एक वीडियो बना दिया हूँ। सेम यही मैंने logo बनाया है माइक्रोसॉफ्ट Word में। तो इसी प्रकार का logo आप सीख सकते हो, वो वाला वीडियो आप जाकर देख लीजिएगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा। तो पिक्चर लेने के बाद आपको टेक्स्ट यहाँ से जाकर आपको इनफॉर्म टू टेक्स्ट कर लेना है और इससे आप छोटा कर लीजिएगा इस प्रकार का। छोटा करने के बाद इससे भी आप एडजस्टमेंट कर लीजिएगा कुछ इस तरीक़ा से, जैसा कि आप लोग अभी देख रहे हैं इस प्रकार से। इस तरीक़े से आपको एडजस्टमेंट कर लेना है। करने के बाद आपको इंसर्ट पर क्लिक करके आपको Word आर्ट पर क्लिक करना है। इसमें आपको टेक्स्ट ले लेना है और आप अपने हिसाब से जो भी जिसके लिए बना रहे हो उसका आप नाम लिख लिख, लिख लीजिए। चलिए मैं जैसे कि मान लीजिए आप your company name, जैसे कि मान लीजिए आप कंपनी के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पर आप अपना कंपनी का नाम लिख लिख लीजिएगा और सभी को आपको बीच में सेंटर सिलेक्ट कर कर आपको आपको रखना है। यहाँ से मैं फ़ॉन्ट का स्टाइल भी चेंज कर लेता हूँ कुछ इस प्रकार से, जो भी आपको पसंद आता है उसका आप यूज कर लीजिएगा। और इसका जो कलर है रेड कर देता हूँ और यहाँ से मैं जाकर इसमें आउटलाइन को रिमूव कर देता हूँ। रिमूव करने के बाद इसमें ग्लो लगा हुआ है तो उसे भी हटा देता हूँ, ऐसे मैं अंडरलाइन कर देता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों ये क्या हुआ कि एक बीच का सेंटर में यहाँ पर सेटअप हो चुका है। जो हरा वाला आपको लाइन दिख रहा है वो बीच का सेंटर दर, दर्शा रहा है। तो इस इस तरीक़ा से आपको सभी टेक्स्ट को लिखना है। तो देखिए दोस्तों, मैं सभी टेक्स्ट को लिख कर नहीं आपको दिखा रहा हूँ, सिर्फ आपको तरीका मैं यहाँ यहाँ तक तो बता दिया कि आप इस तरीक़ा से डिज़ाइन कर सकते हैं और अपने अनुसार टेक्स्ट को मेंटेन कर सकते हैं। जो भी आप लिखना चाहते हैं उसे आप लिख सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको तरीका यहाँ पर समझा दिया। अब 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 आपको अगला टेक्स्ट लिखना है तो इसी को आप डुप्लीकेट कर लीजिएगा, कंट्रोल प्लस डी प्रेस कर डुप्लीकेट कर लीजिएगा। डुप्लीकेट करने के बाद जो भी आप लिखना चाहते हैं उसे आप लिख लीजिएगा। टेक्स्ट का स्टाइल चेंज कर लीजिएगा, बोल्ड, इटैली, अंडरलाइन, साइज कम या ज़्यादा जो भी आपको लगता है उसका आप यूज कर लीजिएगा। कलर चेंज कर लीजिएगा, यानी कि सारा प्रोसेस आप इस प्रकार से कर सकते हैं।
तो मैं आपको लिख कर नहीं दिखा रहा हूँ, सिर्फ यहाँ पर मैं आपको तरीका ही समझाया कि आप इस तरीक़ा से फॉर्मेट डिज़ाइन Certificate के लिए बना सकते हैं। अगर जो आप चाहते हैं कि जो मैंने अपने Certificate में टेक्स्ट लिखा था वो आप लिखना चाहते हैं तो चलिए मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो इस तरीक़ा से तो चलिए मैं अपना Certificate का ही ओपन कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों, इस तरीक़ा से मैंने अपने Certificate में डिटेल लिखा था। आप चाहें तो इसी प्रकार से लिख सकते हैं। तो इस तरीक़ा से आप चाहें तो इसे आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा और जब आप डिज़ाइन कीजिएगा तो इसी प्रकार का टेक्स्ट भी आप अपने Certificate में लिख सकते हैं। अब चलिए मैं एक चीज़ और आपको बताता हूँ कि आपने टेस्ट अपने Certificate में बैकग्राउंड कैसे लगाएं। जैसे कि देख रहे हैं कि हमारे जो Certificate मैंने डिज़ाइन किया था उसमें मैंने बैकग्राउंड का यूज किया है। चलिए मैं वो भी आपको समझा देता, देता हूँ कि उसे आप कैसे यूज कीजिएगा। तो चलिए मैं अपना जो बना रहा था उस पर मैं चलता हूँ। चलने के बाद मैं क्या करता हूँ, इसे मैं डिलीट कर देता हूँ। आपको बैकग्राउंड लगाने का तरीका भी बता देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, बैकग्राउंड लगाने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको इंसर्ट पर क्लिक करना है, शेप्स पर क्लिक करना है और आपको यहाँ से रेक्टेंगल शेप्स ले लेना है। इस तरीके से आपको ड्रैग कर लेना है, राइट क्लिक करना है, फॉर्मेट शेप्स पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको फील पर क्लिक करना है। फील पर क्लिक करने के बाद आपको पिक्चर पर क्लिक करना है। पिक्चर पर क्लिक करने के बाद आपको इंसर्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आप अपने ड्राइव से यहाँ से आप एक बैकग्राउंड डाउनलोड कर लीजिएगा। जब आप गूगल पर सर्च कीजिएगा Certificate design बैकग्राउंड, तो वहाँ पर आपको अलग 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 प्रकार का बैकग्राउंड दिखेगा, जिससे आप अपने हिसाब से अपने पसंद से डाउनलोड कर लीजिएगा। मैं भी वही काम किया हूँ, डाउनलोड गूगल से ही किया हूँ। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से मैं एक Certificate का बैकग्राउंड डाउनलोड किया था, तो इसे मैं यहाँ से इंसर्ट कर लेता हूँ। तो इस प्रकार से आपको भी दिखाई देगा। तो इसे आप क्या कीजिएगा, इस तरीक़ा से अपने Certificate में पूरे सेटअप कर लीजिएगा। इस प्रकार से, इस प्रकार से आपको कर लेना है, पूरे में कर लीजिएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपको लग रहा होगा लग रहा होगा कि तो ढक गया है, लेकिन ये ढकेगा नहीं। मैं आपको तरीका बता दूंगा कि आप किस तरीक़ा से कर सकते हैं। तो इससे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलता है, इसका जो रहता है ग्राफिक कम करने का। तो इससे आप बढ़ाइएगा तो इसका ग्राफिक जो रहेगा जो कम होगा। तो ग्राफिक आपको इसका तीस कर देना है, इस तरीक़ा से तीस परसेंट कर दीजिएगा। तीस परसेंट करने के बाद आप क्या कर सकते कर सकते हैं, इसे आप सेंड टू बैक वाइड कर दीजिएगा। यहाँ पर सेंड टू बैक वाइड कर दीजिएगा। तो देख सकते हैं कि आपका बैकग्राउंड यहाँ पर सेटअप हो चुका है। तो आप इस तरीक़ा से अपने कंपनी के लिए या फिर स्कूल के लिए या फिर इंस्टीट्यूट के लिए Certificate design कर सकते हैं और आप बैकग्राउंड भी इस प्रकार से लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, यह एक छोटा सा प्रोसेस था Certificate design करने का। अगर जो आपको वीडियो ठीक लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को Subscribe जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि हम कंप्यूटर से रिलेटेड इसी प्रकार से वीडियो बनाते रहते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।